एपिसोड नंबर 216 की स्टार्टिंग होती है और चांगवान उसके डैड से कह रहा होता है, लेकिन मुझे तुम्हारा शुक्रिया करना होगा। अगर आपने कई बार वानबई को मजबूर नहीं किया होता तो वानबई मुझसे प्यार करने का इजहार नहीं करती और इसलिए मुझे आपका शुक्रिया करना है। फिर वानबई उसकी ये बात सुन हैरानी से मन में कहती है, क्या जो भी मैंने कहा उसने सुन लिया? फिर चांगवान वानबई की तरफ़ हाथ बढ़ाते हुए कहता है, चलो वानबई चलते हैं। फिर वानबई उसके हाथ में अपना हाथ देते हुए कहती है हाँ ठीक है। और फिर वो मन में कहने लगती है चांगवान आज भी तुम मेरे खातिर अपने डैड से लड़े और मेरे पास भागने का कोई कारण नहीं है। और फिर चांगवान और वानबई वहाँ से जाने लगते हैं और वहीं ये सब देख डैड चिल्लाते हुए कहते हैं, रुक जाओ कमीनो। और तभी अचानक उनकी चेस्ट में दर्द होने लगता है और फिर वो अपना चेस्ट पकड़ते हुए कहते हैं, आ मेरा चेस्ट दुख रहा है। और वहीं दूसरी तरफ़ वो दोनों घर से बाहर आ चुके होते हैं और वानबई चांगव्यान से कहती है चांगव्यान आज जो कुछ भी तुमने किया उसके लिए शुक्रिया और मुझे इसकी बिल्कुल भी नहीं थी कि तुम यहाँ पर आओगे। फिर चांगवान कहता है वान भाई और तभी वान भाई उसको चुप कराते हुए कहती है, कुछ मत कहो, ये सब के बारे में हम बाद में बात करेंगे, ठीक है? सबसे पहले चांगव्यान मुझे तुम्हें एक बात बतानी है। तब चांगवान हैरानी से कहता है, कहो वान भाई तुम क्या कहना चाहती हो? तब वान भाई कहती है, इस फ़ोटो के बारे में तुम ये जानना चाहते हो ना कि इस फ़ोटो के दौरान हम दोनों के बीच में क्या हुआ था तो मैं बताती हूँ। और तभी चांगवान उसे चुप कराते हुए कहता है, नहीं मुझे नहीं जानना, मैंने कई बार तुमसे इस बारे में इसलिए पूछा क्योंकि मैं ये जानना चाहता था क्या तुम मुझे पसंद करती हो।
फिर वन नहीं।
कि ये बात सुन यान ब्लश करने लगती है और कहती है चांगव्यान तुम। और फिर चांगवान उसे पकड़ते हुए कहता है, मैं पहले से ही जानता हूँ कि तुम मुझे पसंद करती हो और इसीलिए मुझे इस तस्वीर की सच्चाई से कोई फ़र्क नहीं पड़ता और कोई भी शक तुम्हारे प्रति मेरे प्यार को धुंधला नहीं कर सकता वान भाई। कि ये बात सुन की आँखें भर आती है और कहती है चांगव्यान तुम्हारा शुक्रिया। और फिर चांगवन वान भाई को गले लगा लेता है और वान भाई दूर होते हुए कहती है चांगवन हालाँकि तुम्हें सच्चाई की कोई परवाह नहीं है, लेकिन फिर भी मैं तुमको इस बारे में बताऊँगी, क्योंकि इस फ़ोटो से भी ज़्यादा कुछ इम्पोर्टेंट है। ये सुन चांगवन हैरानी से कहता है, क्या तुम्हारा कहने का मतलब क्या है? वान भाई कहती है, उस वक्त अचानक यांग फेंग ने मुझे दीवार की ओर धकेला और मेरे साथ ये हरकतें करने लगा, तभी मैंने एक कटोरा लेकर उसके सर पर दे मारा, जिससे वो शांत हो गया। ये बात सुन चांगवन कहता है, क्या तुम्हारा मतलब है कि यांग फेंग उस वक्त नशे में था? वान भाई कहती है हाँ नहीं तो वो मेरे साथ ऐसा कभी नहीं करता। ये बात बहुत ही ज़्यादा अजीब है कि उसी दौरान किसी ने हम दोनों की फ़ोटो खींच ली। मैं ये बात नहीं मान सकती कि ये सिर्फ़ एक संयोग था। ये सुन चांगवन चौंकते हुए कहता है हाँ ऐसा हो सकता है कि किसी ने तुम्हारे खिलाफ जाल बिछाया हो, लेकिन वान भाई अब मुझे इस फ़ोटो से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अब वान भाई कहती है, लेकिन चांगवान चार साल पहले इसी फ़ोटो के कारण हम दोनों अलग हुए थे। ये सुन चांगवान चौंकते हुए कहता है, क्या? और गाइस इसी के साथ एपिसोड नंबर 216 यहाँ एंड होता है। पसंद आया तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं आपको जल्दी नेक्स्ट एपिसोड में।